Hello and welcome आज का मार डॉपिक है Finding the Oxidant and Reductant in Case of Redox Reaction तो सबसे भी हमें चेक करना है यह जो दिया हुआ reaction है वो Redox Reaction है भी या नहीं तो Redox Reaction चेक करने की condition क्या होगी यहाँ पर simultaneously Oxidation और Reduction दोनों होना चाहिए तो यहाँ पर कोई Spaces Oxidation में जाना चाहिए और कोई Reduction में जाना चाहिए तो Oxidation में जाने की condition क्या है अगर किसी भी element का Oxidation नमबर बढ़ जाएगा तो वो Process Oxidation कहलाएगा और अगर किसी भी element का Oxidation नमबर कम हो जाएगा तो वो Reduction कहलाएगा तो चेक करते हैं सबसे पहले हर एक compound में अगर एक इंडिजिवल आइटम्स के Oxidation नमबर तो यहाँ पर Hydrogen का Oxidation नमबर है प्लस वन अलसनिक का नहीं पता Oxygen का माइनस तो तो क्या पता चलेगा त्री इंटू यहाँ इस त्री को छोड़ दीजिए यहाँ पर जो 3 है 3 इंटू 1 क्या हो जाएगा प्लस 3 माइनस 2 इंटू 3 माइनस 6 तो यहाँ पर कैलकुलेट करने पर आलसनिक का क्या मिला प्लस 3 यह कैसे क्या मिल गया माइनस 6 प्लस 3 माइनस 3 होना चाहिए और जो प्लस 3 में लिख रहा हूँ वो पूरे क्या पूरे compound के अपर कोई charge नहीं है इसलिए neutral spaces में oxidation number का sum 0 आना चाहिए इस logic के इसाफ से यह 3 और minus 6 minus 3 बन गया balance करने के लिए plus 3 दिया तो arsenic oxidation number क्या हो गया plus 3 यहाँ पर आईए bromine का suppose नहीं पता और oxygen का minus 2 फिर से वही कहानी 3 into minus 2 क्या हो जाएगा minus 6 लेकिन यह आयन है और इसका oxidation number कितना दिया है minus 1 तो ultimate balance करने के लिए मैं क्या करना होगा इस minus 1 के साथ इस minus 6 को equate करना होगा तो BR का नहीं पता मैं x माल लेता हूं तो minus 6 करके हाँ पर minus 1 लिग देता हूं तो minus 6 रोज जाएगा plus 6 बन जाएगा इस तरह से BR का oxidation number हमें क्या मिलेगा है यहां पर plus 5 क्योंकि यक्स की value solve करेंगे तो क्या हो जाएगा तो यहां पर क्या आगे oxidation number plus 5 आगे बढ़ते हैं यहां पर clear ही दिख रहा है BR का oxidation number क्या यहां पर minus 1 क्योंकि अखेला atom है यानिक फॉर्म में है लेकिन अकेला है इसलिए जो भी charge होगा वही उस atom का oxidation number बन जाएगा तो minus 1 हो चुका है नेक्स बढ़ते हैं hydrogen के लिए oxidation number plus 1 लेते हैं oxygen के लिए minus 2 लेते हैं अब इसको फिर से solve करना होगा कैसे करेंगे 3 into plus 1 plus 3 4 into minus 2 minus 8 solve करेंगे 3 minus 8 minus 5 बनेगा balancing के लिए हमें करना होगा plus 5 तो arsenic oxidation number क्या आगया है यहांपे plus 5 अभी चेक करिए किसी भी element का oxidation number बढ़ा है क्या तो ध्यान से देखिए यहांपे arsenic oxidation number बढ़ा है तो plus 3 था वो plus 5 हो गया यानि कि यह process क्या कहला है जाएगी oxidation increase in oxidation number is nothing but oxidation और जो plus 5 oxidation number था ब्रोमीन का अब यहांपे minus 1 हो चुका है यानि कि यह क्या हो गया decrease plus 5 था minus 1 हो गया यानि कि अगर किसी business में 5 lakh की investment और 1,00,00 का करजा हो गया इसी कहानी है यहांपे minus 6 का difference है यानि कि 6 का loss हो चुका है इसलिए य यार के साथ जो हो रहा है उसको हम क्या कहेंगे उसको हम कहेंगे reduction process तो यस यहांपे oxidation भी हुआ है और reduction भी simultaneously हुआ है इसलिए पहली कहानी यह एक redox reaction है for sure redox reaction है confirm हो चुका है और अब हमें चेक करना है oxidant कोन है और reductant कोन है तो oxidant मतलब क्या ऐसा spaces जो किसी का तो भी oxidation करवा है तो यहांपे oxidation किसका हुआ है इस spaces का हुआ है तो arsenic का oxidation हुआ है यहांपे यानि कि H3ASO3 का oxidation हुआ है in short तो AS का oxidation बढ़ चुका है यहांपे किसके O3- के विज़े से बढ़ा है तो oxidant क्या हो जाएगा है यहांपे oxidant कहलाएगा BR-O3- और इसी BR-O3- का reduction हुआ है अब देख सकते हो कम हो चुका यहांपे वो किसके विज़े सी हुआ है तो वो H3ASO3 के विज़े हुआ है तो reductant क्या हो जाएगा है यहांपे reductant कहलाएजाएगा H3ASO3 तो यहांपे reaction, redox reaction है, oxidant BR- है और reductant H3ASO3 है That's all. Thank you.